iOS eighteen का ये फीचर किसी ने एक्सपेक्ट नहीं करा था कि ये हम आईफोन यूजर्स एक्सपीरियंस कर पाएंगे। भाई मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि एप्पल कभी अपनी पूरी जिंदगी में ये फीचर दे देगा, वो था कॉल रिकॉर्डिंग। भाई आपको अब आईफोन्स में कॉल रिकॉर्डिंग मिल चुकी है, अब आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। कॉल रिकॉर्डिंग भाई जब एप्पल करता है ना कुछ, वो नॉर्मल नहीं करता, वो उसको एडवांस करता है, चाहे वो आईपैड में कैलकुलेटर देना हो या फिर कॉल रिकॉर्डिंग देना हो। इन्होंने कॉल रिकॉर्डिंग दी है ना, ये एप्पल की कॉल रिकॉर्डिंग है, ये है एडवांस कॉल रिकॉर्डिंग। अब देखो किस किस फोन में कॉल रिकॉर्डिंग मिलेगी और कब तक मिलेगी, कैसे मिलेगी, वो सब आपको बताऊंगा। उससे पहले आपको बता दूं, अगर आप किसी को कॉल करते हो या फिर आपके पास कोई कॉल आती है, आप उसको नॉर्मली रिकॉर्ड तो कर पाओगे, लेकिन उसके अलावा दो एडिशनल फीचर्स मिलते हैं जो कि एआई का यूज़ करेंगे। एक है ट्रांसक्राइब करना और उसके बाद उसकी समरी बनाना। मतलब आपकी जो है कन्वर्सेशन हुई है किसी के साथ, आपने कॉल पर बात करी है, आपने बोला हेलो, उसने बोला हाय how are you, कैसे हो, आपने बोला मैं बढ़िया हूँ, चलो बाय। तो आपकी ये बात हुई। तो ये जो बात हुई है ना कॉल रिकॉर्डिंग में, आपकी कॉल रिकॉर्डिंग तो हो गई, लेकिन उसके बाद उसका ट्रांसक्रिप्शन भी मिल जाएगा। मतलब जो जो आपने बात करी है ना वो टेक्स्ट फॉर्मेट में आ जाएगा। जैसे चैट करते हैं ना, चैट में दिखेगा कि आपने क्या बोला, उसमें लिखा आएगा टेक्स्ट में how are you, इस तरह से पूरा लिखा आएगा। इसके अलावा उसकी समरी भी मिलेगी। मतलब भाई आपने काफ़ी लंबी बात करी है, चार पाँच घंटे की बात करी है, मतलब ज़्यादा हो गया, मतलब आशिकों के लिए ज़्यादा नहीं है। मतलब कुछ लोगों की अगर पाँच मिनट की बात हुई है तो पाँच मिनट का ट्रांसक्रिप्शन बहुत लंबा होगा, बहुत लंबी बातें लिखी आएगी, तो वो तो पूरी डिटेल में बातें आएगी, लेकिन उसकी समरी भी लिखी हुई आएगी। मतलब आपको जो है तीन चार लाइन में पूरी कॉल का आ, समरी मिल जाएगा कि क्या आपने बात करी थी। तो ये काफ़ी एक्सीलेंट फीचर है। नॉर्मल कॉल रिकॉर्डिंग की जगह ट्रांसक्रिप्शन भी मिलेगा और उसकी समरी भी मिलेगी। अब ये फीचर किन किन यूजर्स को मिलेगा वो आपको बताता हूँ। देखो एप्पल ने ना एक नई चीज ला दी भाई, वो था कि भाई हम जो है एआई का जितना भी काम होगा वो हम डिवाइस में ही करेंगे। मतलब नॉर्मली जो बाकी स्मार्टफोन है एंड्रॉइड वगैरह, उसमें जो एआई फीचर्स है उसमें क्लाउड कंप्यूटिंग यूज होती है। मतलब आपने जो है बैकग्राउंड से ऑब्जेक्ट रिमूव करना हो या फिर आपको जो है कुछ समरी बनवानी हो, कुछ भी काम कराना हो, वो इंटरनेट का यूज करता है और वो आपकी चीज़ जो है वो अपलोड होती है सर्वर पर, सर्वर पर प्रोसेस होती है, उसके बाद आपको आपके डिवाइस में उसका रिजल्ट मिलता है। मतलब बिना इंटरनेट के वो चीज़ नहीं होती है, वो ऑन डिवाइस कंप्यूटिंग नहीं करता, वो क्लाउड कंप्यूटिंग का यूज़ करके ये चीज़ करके देता है। लेकिन एप्पल ने बोला कि ये चीज़ अगर हम भी करेंगे तो भाई हो जाएगा प्राइवेसी का चक्कर, क्योंकि आप अपने कोई पर्सनल फोटोज हुए, अपनी पर्सनल चैट हुई, आपकी पर्सनल रिकॉर्डिंग हुई, कॉल रिकॉर्डिंग हुई, वो आप भाई सर्वर पर अपलोड करो, उसको वहाँ पर प्रोसेस करके हम आपको देंगे। भले से भाई सर्वर पर एप्पल काफ़ी सिक्योर तरीके से रखेगा, लेकिन फिर भी एक ट्रस्ट का इशू रहता है कि भाई आपने अपने सर्वर पर हमारे पर्सनल फोटोज रख रखे हैं, पर्सनल हमारी कॉल रिकॉर्डिंग रख रखी है, आप उसका क्या यूज़ करो, मिस यूज़ करो, वो चीज़ रहती है। तो एप्पल ने बोला कि जो भी काम होगा वो आपके फ़ोन में ही होगा, लेकिन भाई ए आई की कंप्यूटेशन के लिए पावरफुल प्रोसेसर की ज़रूरत होती है और पावरफुल प्रोसेसर जो है एप्पल के ऑलरेडी है, लेकिन ए आई के लिए डेडिकेटेड जो प्रोसेसिंग का सिस्टम होता है ना, वो इनके कुछ लेटेस्ट चिप में है, जो कि है ए सेवनटीन प्रो चिप। और ए सेवनटीन प्रो चिप सिर्फ आईफोन फिफ्टीन प्रो और आईफोन फिफ्टीन प्रो मैक्स में मिलती है। मतलब ए आई के सारे फीचर्स फिलहाल आपको आईफोन फिफ्टीन प्रो और आईफोन फिफ्टीन प्रो मैक्स में मिलेंगे और अपकमिंग आईफोन सिक्सटीन सीरीज के शायद बेस मॉडल्स में भी मिल जाए। तो जो लेटेस्ट आईफोन फिफ्टीन यूज कर रहा है, फिफ्टीन प्लस यूज कर रहा है, उनको ए आई के फीचर्स नहीं मिलेंगे। अब रही भाई कॉल रिकॉर्डिंग का क्या होगा, क्योंकि कॉल रिकॉर्डिंग जो है एप्पल इंटेलिजेंस का ही पार्ट है, मतलब ए आई का ही पार्ट है, क्योंकि ये ट्रांसक्रिप्शन वाला काम और समरी बनाने का काम ये ए आई के थ्रू होगा। तो अब इसमें जो है लीक्स है और काफ़ी जगह एप्पल की ऑफिशियल वेबसाइट्स पर भी लिखा है कि कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर्स आईफोन ट्वेल्व सीरीज और उससे लेटेस्ट वाली सीरीज में मिलेगा। लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है उनको नॉर्मल कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, लेकिन ट्रांसक्रिप्शन और समरी वाला फीचर शायद नहीं मिलेगा, या फिर हो सकता है कि उन डिवाइसेस में क्लाउड कंप्यूटिंग का यूज़ कर ले, तो वो देखने वाली बात होगी। लेकिन भाई ये चीज़ लगभग कंफर्म है कि आईफोन ट्वेल्व सीरीज या फिर उससे ऊपर वालों को कॉल रिकॉर्डिंग मिलेगी, भले से ए आई वाले फीचर्स ना मिले। लेकिन अभी भी जो है ये ऑफिशियली नहीं है, लेकिन जो भी होने वाला है आपको वीडियोस मिल जाएगी, वो जाकर आप देख लेना। और आईफोन सिक्सटीन सीरीज और आईफोन फिफ्टीन प्रो और प्रो मैक्स को तो हंड्रेड परसेंट कॉल रिकॉर्डिंग मिलेगी ही। और ये जो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर है ना, ये धीरे धीरे रोल आउट होना शुरू हो रहा है और ये जो है अक्टूबर या फिर नवंबर तक जो है डिवाइसेस में मिलना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा आपको और कौन सी वीडियो चाहिए iOS eighteen से रिलेटेड नीचे कमेंट में बता देना। इसी तरह की और भी काफी सारी एक्साइटिंग वीडियोस आने वाली है, तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए
हमारे K K store dot K K world dot in पर अनबॉक्स और न्यू प्रोडक्ट्स काफी क्रेजी लूट प्राइस पर मिल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
पर हमारे पर्सनल फोटोज रख हमारे पर्सनल फोटोज।